आप देखरें लैप सिटीज मैं हूँ आयाज ठंड बढ़ती जा रही है नियुनतम तापमान गोपालगेज में 5-6 डिगरी तक चला जा रहा है ऐसे मैं अस्पताल प्रशासन के तरफ से सदर अस्पताल में हीटर की विवस्ता की गई है उस तस्वीर को हम दिखाना चाहेंगे कि देखी कि किस तरह से सदर अस्पताल में मरीजों के लिए एक खास विवस्ता की गई है तो हम चलते हैं अस्पताल के अंदर और पूरी तस्वीर जो है वो दिखाते हैं कि अस्पताल के अंदर जो मरीज है उनकी संख्या बढ़ गई है चुकि जैसे ही ठंड बढ़ती है तो मरीजों की संख्या में ब्रिधी हो जाती है जिसको लेकर अस्पताल पर सासन ने हीटर की विवस्ता कर दी है यह लाल छेत्र है आप तस्विरों में देख रहे हूंगे और देखे अंदर के यह जो मरीज का वाड है और यह सभी जो है मरीज यहां पर आए हुए है यहां पर हीटर लगाए गया है ताके जो मरीज आए उन्हें इसका लाब मिल सके और उन्हें ठंड से बचाया जा सके इसी तरह से सभी वाडो में हीटर की वरश्ता की गई है आगे की हम जो वाड है वो दिखाएंगे वाड नमर एक है इसकी भी तस्वीर आपको दिखाते है're देखिए वाड नमर 1 में भी जो मरीज है वो यहां मौझूद है और उनके लिए खास जो है हीटर की विवस्ता की गई है वाट नमर दो की बात करें वाट नमर तीन की बात करें सभी जगहों पर जो है हीटर की विवस्ता की गई है ताके उनको इससे लाब मिल सके और उन मरीजों को ठंड ना लगे उनको बिवस्ता दी जा सके हाला कि जब गर्मी आती है तो गर्मी के लिए एसी लगाएगा है प्रोपर तरीके से एसी भी चलता रहता है उसी तरह से ठीक ठंड में भी जो है हीटर की बिवस्ता की गई है अस्पताल परशासन के तरफ से ता और किस तरह से अस्पताल को लेकर तैयारी की गई है चुकि ठंड बढ़ रही है और ठंड को लेकर क्या तैयारिया है तो आप साब तोर पर देख रहे हैं सकते हूंगे कि जो अस्पताल है अस्पताल के एमर्जेंसी वार्ड में हीटर की बिवस्ता की गई है चुकि ठंड बहुत बढ़ गया और इसी को लेकर अस्पताल प्रसासन के द्वारा हीटर लगाये गया है ताके जो मरीज आ रहे हैं उनको इसका लाब मिल सके तो आए दखे कि ये पूरा जो है बेड है और इसमें कई बेड पर जो मरीज दिखाई दे रहे हैं और इसी को लेकर हम यहां से जो प्रबंदक है उनसे बात करेंगे की heater की जो है वह बेवस्ता की गई है कब से यह लगाएगए है कितना फिर जो है वो लगाई गया पेशेंट को लेकि कि खना अप देखी रहे हैं कि कि जाधा है और पिछले संडे को बहुत जदा होने के कारण और अभी इमेरजंसी में में यह जगा व्यवस्ता हुआ है कि आप मरीजु को उसका लाब मिल रहा है। मरेज्स ले पार है विल्कुल उसका देख सकते हैं अब हमारे यहां पर जो पीशेंट है passionate है डिर से आप रूम में भी महसुस कर रहे होंगे कि यह रूम में अभी वातारवन एक्दम नॉर्मल है ठंडा बाहर में बहुत ज्यादा ठंडा है लेकिन वातारवन रूम का अच्छा है यह हीटर के कारण ही हुआ है मरीच जो बाहर के लोग हैं वो ऐसा सूचते हैं कि अस्पिताल में ब्यवस्ता नहीं मिलती है तो उन लोगों के लिए खास किया कुछ कहना चाहेंगे खिस तरह की विवस्ता अस्पिताल में दी जारी है बिल्कुल हम लोग तो यह भी कहते हैं कि अगर कोई सुझाव है तो आप सुझाव दे सकते हैं कि हमें और क्या जुरत है क्योंकि जितना हम लोग प्रयास कर रहे हैं हो सकता है कि कमी हो तो हम चाहते हैं कि सुझाव दे तो हम उसको भी पूरा करेंगे ठांड को लेकर खास अस्पताल में क्या अवेवस्ता है इसके अलावा भी है ये विवस्ता हम लोग अपने अस्तर से है उसके अलावा भी यदी अगर किसी को सलाइन चढ़ाना है ये पानी चढ़ाना है तो हम लोग व्यवस्ता किये हुए है कि केतली से गरम पानी में उसको तब में डालके उसको पहले हलका सा नॉर्मल कर लिया जाए तब उसको पानी चढ़ाया जाए डिरेक्ट उसको ना चढ़ाया जाए ताकि उसको ठंडा ना लगे तो आपने साब तोर पर सुना कि सदर अस्पताल प्रशास्वन लगातार बहते ठंड को लेकर alert mood पर है और अस्पताल के emergency ward के सभी wardों में मरीजों के लिए heater की विवस्ता की गई है ताके उन्हें ठंड ना लगे और उन्हें सुरक्षित बचाए जा सके आप देख रहे हैं लाइप सिटिस मैं हूं गोपाल के से आया आजामत